पिछली बार भी आप तैयारी कर रहे थे, लेकिन उस टाइम आप पे कुछ एलिगेशंस लगे, लोगों ने कहा कि लास्ट टाइम तक आपने टिकट बेची, तो ये कहाँ तक सत्य है? अंडरपास की जो समस्या आई, आई हुई है वो भी पिछले काफ़ी समय से उठी हुई है। Vikram thekedar जो पहले से यहाँ से विधायक हैं, उसके साथ में लक्ष्मण यादव भी,
क्योंकि हमारा रेलवे स्टेशन का जो क्षेत्र है वो हिंदुस्तान पाकिस्तान के दो भाग में बट गया।
तो आपको ऐसा क्यों लगता है कि टिकट सिर्फ आपको ही मिलना चाहिए? वो कौन से कदम है जो आप इनके सबसे आगे हैं? आप ये बताइए, क्योंकि पीछे काफ़ी समय से चर्चाएं हो रही हैं कि बड़े जो नेता हैं उनकी टिकट कट सकती है, तो आपको इस बारे में क्या लगता है कि कुछ बड़े नेताओं की बीजेपी की टिकट कट सकती
कोसली विधानसभा के छोटे से गांव नठेड़ा में जन्मे। कॉलेज के दौरान ही जेपी आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाने के कारण विश्वविद्यालय में प्रवेश पर प्रतिबंध, जिसके कारण परीक्षा देने से वंचित रहे। कोसली में आरएसएस के चुनिंदा लोगों में से एक। सन 1977 में भी टिकट दी गई, लेकिन चुनाव नहीं लड़ पाए। पिछले चुनाव में भी बीजेपी के टिकट के थे प्रबल दावेदार, लेकिन चुनाव नहीं लड़े तो लगा टिकट बेचने का आरोप। हम बात कर रहे हैं वीर कुमार यादव की, जिन्होंने अब की बार फिर कोसली विधानसभा से चुनाव के लिए ठोक दी है बीजेपी के टिकट के लिए ताल। आज होंगे उनसे कुछ तीखे सवाल अमित अमन के साथ।
है? नमस्कार, state news haryana में आपका स्वागत है। मैं हूं अमित अमन। आज तीखे सवाल में जो हस्ती हमारे साथ मौजूद हैं, वीर कुमार यादव जी, जो कि एसएस बोर्ड के पहले मेंबर रहे, आरएसएस से काफ़ी समय से जुड़े हुए हैं और उसके साथ साथ पीएसी के रेलवे के ये मेंबर भी हैं, जो कि एक निगरानी कमेटी अभी बनी है उसके भी ये मेंबर हैं, जो अब कुछ आने वाले समय में निगरानी करेगी और रेलवे के अंदर जो भी कमियां हैं उनकी देखरेख के लिए ये कमेटी बनाई गई है। आइए इनसे हम बात करते हैं और कुछ इनसे राजनीतिक सवाल भी करते हैं। सर, state news haryana में आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद।
सर, आज भी हमने देखा कि आप रेवाड़ी पहुंचे हुए थे, उसी कमेटी जो कि निरीक्षण के लिए बनाई गई है वो कमेटी आज भी आई हुई थी, तो रेवाड़ी में आज क्या एक हाल था जिसके लिए आपको बुलाया गया?
ऐसा कि मीडिया में एक न्यूज़ आई थी कि रेलवे स्टेशन रेवाड़ी में पीने का पानी नहीं है, परेशानी है यात्रियों को, और अब गर्मी में पानी तो बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। तो जैसे मुझे पता लगा कि वहाँ कुछ असुविधा है, और हमारी जो पीएसी कमेटी का पर्पज़ यही है कि यात्रियों की मूलभूत समस्याएं, उनको सुविधाएं मिले, ये हमारा बेसिक काम है। तो मैंने तुरंत हायर अथॉरिटीज़ दिल्ली और जयपुर जीएम है, हमारे चेयरमैन हैं, बाकी जो कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं, तो मैंने उनको कांटेक्ट किया कि भाई ये कि रेवाड़ी में ये क्या समस्या आ गई एकदम। तो मैंने उनको बुलाया और विद इन फोर आवर्स ADRM वरिष्ठ हमारे DCM Jaipur, technician, electrician, mechanician, engineer related पूरी लगभग पंद्रह लोगों की टीम रेवाड़ी पहुंची और हमने पूरे रेवाड़ी जंक्शन का निरीक्षण किया। पीने का पानी की कहाँ कहाँ समस्या आई, क्यों समस्या आई, टॉयलेट्स की क्या स्थिति है, स्वच्छता की क्या स्थिति है, वहाँ जो खाद्य पदार्थ है उसकी क्या क्वालिटी है, टिकट विंडो के ऊपर कहीं यात्रियों को परेशानी तो नहीं आ रही है, विकलांग के लिए रैप है कि नहीं है, सीसीटीवी कैमरे क्या है, total security point of view से वहाँ क्या चल रहा है। तो कुल मिला के जो मीडिया में जो कुछ बातें आई हमने उनको लेकर और उसके अलावा भी आज सबका पूरा यानी हमारे हायर अथॉरिटीज़ के साथ निरीक्षण किया और मैंने देखा कि बहुत अच्छे तरीके से स्वच्छता भी पाई गई और एक प्रकार जो स्टेशन पर जो होना चाहिए मूलभूत सुविधाएं वो लगभग उपलब्ध थी। तो मैं आज बहुत संतुष्ट हुआ हमारे रेलवे विभाग के अधिकारियों से, कर्मचारियों से कि उन्होंने लगभग सब चीज़ अप टू डेट की हुई थी।
सर, वहाँ का निरीक्षण तो ठीक है, लेकिन हम जहाँ बैठे हैं कोसली विधानसभा का ये क्षेत्र है और कोसली में बहुत सी प्रॉब्लम रेलवे के साथ आई हुई हैं। पहले भी पीछे भी काफ़ी दिक्कतें आती रही हैं, लेकिन अभी एक जो मेन मुद्दा उठा हुआ है वो मुद्दा ये है कि दिल्ली के लिए एक ट्रेन यहाँ से निकलनी थी, लेकिन वो अभी तक नहीं हो पाई है। क्या ये मुद्दा भी जब आप एक तारीख को निरीक्षण कमेटी यहाँ आएगी तो उसमें ये मुद्दा आप उठाएंगे?
देखिए, इससे पहले भी हमारी जो पीएसी की रेल भवन में मीटिंग होती है हमारे चेयरमैन की अध्यक्षता में, दो बार मैं ये मुद्दा वहाँ उठा चुका हूँ कि दिल्ली से और वाया रेवाड़ी कोसली होते हुए हिसार तक या भिवानी तक ट्रेन चलनी चाहिए, क्योंकि हमारा क्षेत्र जो है ये सैनिक बाहुल्य है। यहाँ सबसे ज़्यादा रेवाड़ी क्षेत्र में पूर्व वर्तमान सैनिक हैं। उनकी जो हॉस्पिटल है, हेल्थ से रिलेटेड जो भी बातें हैं वो बेस हॉस्पिटल दिल्ली में है, तो स्वाभाविक रूप से उनको डेली अप एंड डाउन करना पड़ता है। इसके साथ ही यहाँ आईटीबीटी का भी हेडक्वार्टर है, झाड़ली प्लांट भी है, बड़ी संख्या में दैनिक यात्री आते जाते हैं। तो दो बार मैं व्यक्तिगत रूप से ये मुद्दा उठाया है और जो हमारे रेलवे बोर्ड के चेयरमैन हैं श्रीमान वी के यादव, उनसे वन टू वन पर्सनली भी मैंने बातें की हैं और मैं समझता हूँ इस समस्या का जल्दी ही निदान होगा। शायद एक या दो दिन में मंत्री से हमारा टाइम तय होने वाला है, पीयूष गोयल जी से, और हमारे स्थानीय सांसद डॉक्टर Arvind sharma जी ने मैं मंत्री जी को पत्र लिखा है, मिलने का समय लिया है, मैंने भी मंत्री से मिलने का समय लिया है। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत जेन्युइन डिमांड है और जल्दी ईश्वर ने चाहा तो ये समाधान इसका होगा।
सर, कोसली में ही एक समस्या और, जैसे कि अंडरपास की जो समस्या आई, आई हुई है वो भी पिछले काफ़ी समय से उठी हुई है और पीछे दो तीन दिन पहले आपने भी एक बयान दिया था उसके बारे में, तो उसके बारे में आ, क्या सिचुएशन अभी बनी हुई है और वो बयान क्या था सर?
देखिए, एक्चुअली क्या है कि हमारा जब से फ्लाईओवर बना है तो नेचुरल फाटक जो है आने जाने की जो रेलवे फाटक तो बंद हो गई।
फ्लाईओवर के कारण से यहाँ अंडरपास की एक बहुत ज़बरदस्त आवश्यकता हो गई ताकि उधर के लोग इधर आ सके, इधर के लोग उधर जा सकें, क्योंकि हमारा रेलवे स्टेशन का जो क्षेत्र है वो हिंदुस्तान पाकिस्तान के दो भाग में बट गया। नाहड़ रोड के लोग इधर आसानी से नहीं आ सकते और इधर कोसली साइड के लोग उधर नहीं जा सकते। तो हमारा कहना ये था कि यहाँ अंडरपास बने, लेकिन यहाँ दुर्भाग्य से क्या है कि भाकली की पंचायत ने कहीं एक हाई कोर्ट में पिटीशन डाल दी, लिटिगेशन डाल दिया कि ये जो रोड है, ये जो अंडरपास है, ये हमने मंजूर कराया था जुड्डी भाकली के रोड पर, जबकि वहाँ पर ना तो रोड है ना वहाँ कोई फाटक है। लेकिन मुझे नहीं पता कि वो टेक्निकली कहाँ हूँ, इस बात के उन्होंने हवाला दे दिया और सीएम अनाउंस अनाउंसमेंट में थोड़ी चूक हो गई। सीएम साहब ने अपनी जो अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट की कि कोसली में जल्दी अंडरपास बनाएंगे और उसके लगभग पाँच करोड़ रुपए सैंक्शन हुए, एक करोड़ रुपए रेलवे विभाग को एडवांस में दिए गए ताकि पीडब्ल्यूडी विभाग और रेलवे के इंजीनियर मिलकर ये कंस्ट्रक्शन कर सकें। लेकिन उन्होंने हाई कोर्ट में इसको गलत मल्टीपल किया कर दिया, मैनिपुलेट किया उन्होंने और इस पर स्टे हो गया। हालांकि कुछ हमारे जो सरपंच भी हैं, पता नहीं उनका क्या पर्सनल इंटरेस्ट हो सकता है, उन्होंने भी जो वकील एंगेज किया वो वकील भी कभी पेश नहीं हुआ। जैसे ही मैंने कोर्ट का ऑर्डर देखा तो ऑर्डर में, क्योंकि आर्गूमेंट के टाइम पे किन किन एडवोकेट्स ने किन किन के पक्षों की तरफ से बहस की, तो जो वकील हमारे लोगों ने बताया कि हमने ये वकील किया, उनका की चर्चा ही नहीं है, तो ठीक से पैरवी नहीं उसकी। और उसके बाद एक डायरेक्शन पास कर दी हाई कोर्ट ने कि सभी पक्षों को सुनकर मौके का मुआयना करके दोबारा से अंडरपास की लोकेशन तय की जाए। तो इसलिए हमारे बीकानेर डिवीज़न के चीफ इंजीनियर, पीडब्ल्यूडी हमारे हरियाणा के जो पीडब्ल्यूडी एक्शन रेवाड़ी ज़िले के और बाकी जो पार्टीज़ हैं संबंधित, ये सब मौके पर आए, दोबारा निरीक्षण हुआ है। तो मैं समझता हूँ इस वर्सन को ठीक से हम हाई कोर्ट में जब रखेंगे तो उनकी समझ में आएगा कि वास्तव में यानी अंडरपास की कहाँ आवश्यकता है, क्यों आवश्यकता है, तो कुछ बातें क्लियर हो जाएंगी।
सर, जिस फ्लाईओवर के बारे में अभी हम बातें कर रहे हैं वही फ्लाईओवर जिस भी सरकार में वो बना हो, लेकिन बार बार टूटता रहता है, कभी कहीं से टूटता है, कभी कहीं से। और जैसा कि हम पीछे भी देख चुके हैं, नोएडा में हमने देखा, गाज़ियाबाद में जो पुल टूटा था, अभी पीछे दादरी के पास भी एक पुल टूटा है। तो ये भी कहीं उसी सिचुएशन में तो नहीं आ जाएगा, कहीं आ, सरकार को फिर इसके बाद में जवाबदेही देनी पड़े और उसके बाद अगर ये पुल कहीं गिर जाता है तो उसकी जवाबदेही का भी एक तय होगी। तो इस बारे में आप क्या कोई सोच विचार इसमें?
लेकिन बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। अब से पहले दो तीन बार तो इसको ब्लॉक करना पड़ा, कहीं फ्लाईओवर के ऊपर का जो पोर्शन है वो पता नहीं कहीं पानी से धंस गया या हैवी कोई लोडेड ट्रक वगैरह से धंस गया, तो दो तीन बार मेरी जानकारी में आया, इसको ब्लॉक करना पड़ा ताकि उसकी रिपेयर कर सके। लेकिन ये चीज़ें रिपेयर करने से टेम्परेरी रिपेयर तो हो सकती है, लेकिन पुल का जिस प्रकार से इसमें सामग्री यूज़ की गई, मुझे लगता है कि वो नॉर्म्स के हिसाब से नहीं थी। जिस प्रकार से इसमें मटेरियल लगाया गया तो वो मटेरियल भी पूरा नहीं लगा, और जो इसका नक्शा बना, जिस प्रकार का पुल बना, आम लोगों को उससे कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी नहीं है। लेकिन अब ये इतनी बड़ी प्रोजेक्ट है, अब ये इतना बड़ा पुल बन गया है, इसको यहाँ से उठाकर बदला तो नहीं जा सकता, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें सुधार किया जाए, मरम्मत के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और अदरवाइज़ इसमें जो भी पॉसिबल है, क्योंकि केवल ये नहीं है कि भाई अगर इसमें कोई गिरा गिर गया तो जान का भी माल का भी नुकसान होने की पूरी संभावना है। तो इस बारे में सोचा जा सकता है। अब उस समय कौन कंट्रैक्टर था, कौन इसका बनाने वाला था, क्यों नहीं पूरा मटेरियल लगा, किसी ने चेक क्यों नहीं किया, तो वास्तव में तो ये एक जांच का विषय है। लेकिन ये ठीक बात है कि पुल की जो एक सामग्री है, मटेरियल है, जो इसमें लगाया गया वो अपडेट नहीं था, वो टू दी मार्क नहीं था, ये एक सच्चाई बात है।
अब हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद एक बार फिर से हाजिर होंगे कुछ तीखे सवालों के लिए, और वो तीखे सवाल इनसे राजनीति पे होंगे। पिछली बार भी आप तैयारी कर रहे थे, लेकिन उस टाइम आप पे कुछ एलिगेशंस लगे, लोगों ने कहा कि लास्ट टाइम तक आपने टिकट बेची, तो ये कहाँ तक सत्य है कि बड़े जो नेता हैं उनकी टिकट कट सकती है, तो आपको इस बारे में क्या लगता है कि कुछ बड़े नेताओं की बीजेपी की टिकट कट सकती
अब होगा हर बीमारी के इलाज, वो भी बिना गोली और बिना इंजेक्शन के। उत्तरी भारत का नंबर वन acupressure centre Komal acupressure आपके शहर कोसली में संजीवनी अस्पताल के ठीक सामने। संपर्क करें nine four one six five eight zero seven one five.
है? ब्रेक के बाद हम एक बार फिर से हाजिर हैं वीर कुमार जी के साथ। अब इनसे हम कुछ तीखे सवाल करेंगे। सर, आप हमें बताइए, क्योंकि कोसली विधानसभा अब की बार आप भी तैयारी कर रहे हैं, पिछली बार भी आप तैयारी कर रहे थे, लेकिन उस टाइम आप पे कुछ एलिगेशंस लगे, लोगों ने कहा कि लास्ट टाइम तक आपने टिकट बेची, तो ये कहाँ तक सत्य है?
देखिए, तो चीज़ें चलती रहती है राजनीति में। वास्तव में पिछली बार भी और इस बार भी टिकट हम तो मांगते नहीं हैं, ये पार्टी ने तय करना होता है कि किसको चुनाव लड़ाएं। और ये ठीक है कि बहुत लोगों की इच्छा रहती है राजनीतिक क्षेत्र में जो काम करते हैं स्वाभाविक रूप से एमपी बने, एमएलए बने, कुछ ना कुछ बने, ये सबकी इच्छा रहती है। तो हमारे लिए अगर कोई आदेश आएगा कि आपने चुनाव लड़ना है तो निश्चित तौर पर हम चुनाव लड़ेंगे। और अगर आदेश आए, जैसे पिछली बार हमें आदेश आया कि भी चुनाव लड़ना नहीं, आपने लड़ाना है, तो हमने पूरे हरियाणा में जिस प्रकार से सारी विधानसभा में मीडिया प्रभारी के नाते से, लोकसभा चुनाव में पूरे स्टेट का मीडिया प्रभारी के नाते हमें दायित्व दिया गया, तो हमने उसका निभाया। तो ये हमारे संगठन पर तय है कि संगठन किस प्रकार का आदेश देते हैं। हम कार्यकर्ता संगठन के हैं, इसलिए हम केवल एक विषय विशेष को लेकर नहीं चल रहे कि चुनाव लड़ना ही आवश्यक है। ये सारा संगठन पर निर्भर करता है, सेंट्रल पार्लियामेंट्री बोर्ड पर निर्भर करता है, हमारी स्टेट यूनिट पर निर्भर करता है।
सर, विधानसभा की अगर हम बात करें तो यहाँ से अब की बार बहुत से, क्योंकि जैसा देखने में आ रहा है कि बीजेपी वर्सेस बीजेपी सब कुछ होता हुआ नज़र आ रहा है और उसमें भी बीजेपी में काफ़ी नेता नज़र आ रहे हैं। Vikram thekedar जो पहले से यहाँ से विधायक हैं, उसके साथ में लक्ष्मण यादव भी, आप भी और उसके साथ में बहुत से नेता और भी अब की बार उभरने की कोशिश में हैं। तो आपको ऐसा क्यों लगता है कि टिकट सिर्फ आपको ही मिलना चाहिए? वो कौन से कदम है जो आप इनके सबसे आगे हैं?
देखिए, मैंने तो पहले कहा है, भारतीय जनता पार्टी आज गांव से लेकर शहर से लेकर सर्वव्यापी सर्वस्पर्शी बन गई है। हर वर्ग में, हर क्षेत्र में भाजपा का विचार जो है लोगों ने स्वीकार किया है और यही कारण है कि अभी जो चुनाव हुआ लोकसभा का, दस की दस सीट भाजपा के पक्ष में आई। तो सीधा मतलब है कि लोग बीजेपी के विचार से, कार्यक्रम से, नीतियों से, नेतृत्व से संतुष्ट हैं। और जब वातावरण इस प्रकार सा होता है तो कार्यकर्ताओं में निश्चित रूप एक उत्साह, एक उमंग, एक महत्वाकांक्षा होती होती है। तो उसमें कोई भी हो, चाहे मैं हूँ चाहे दूसरे हो, सबकी इच्छा होती है कि हम चुनाव लड़ें, एमएलए बने, एमपी बने, राजनीतिक क्षेत्र में काम कर रहे हैं। तो इसलिए जितने भी लोगों की इच्छा है वो कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन अंततोगत्वा किसको चुनाव लड़ाएं, किसको अपना प्रत्याशी बनाएं, कमल का फूल लेकर कौन भाजपा की तरफ से चुनाव मैदान में आए, ये पार्टी नेतृत्व, हमारा केंद्रीय नेतृत्व क्या करता है और उसके लिए बाकायदा होमवर्क होता है। कौन कैंडिडेट की विनेबिलिटी है, स्टेबिलिटी है, इंटेग्रिटी है, उसकी जनता में पकड़ कैसी है, छवि कैसी है, भाजपा के विचार से कितना सहमत है, निष्ठा कैसी है। तो ये सब चीज़ें पार्टी का नेतृत्व देखता है और मैं समझता हूँ कि देखने के बाद ही, ये नहीं कि जिन्हें चुनाव नहीं लड़े, नया हो पुराना हो, भारतीय जनता पार्टी में कोई भेद नहीं है। लेकिन पुराने कार्यकर्ताओं को भी सम्मान मिलता है। चुनावी राजनीति अलग बात होती है, संगठन राजनीति अलग बात होती है। कुछ कार्यकर्ता जो संगठनात्मक राजनीति करते हैं, उनके लिए सरकार बनने के बाद बहुत सी ऐसी बातें उनके जुम्मे काम लगाते हैं, दायित्व देते हैं कि चेयरमैन बनाते हैं, कहीं मेंबर बनाते हैं, कहीं पर और उनको सरकार में सम्मान देते हैं। तो चुनाव लड़ने वाले अलग हैं, संगठन में काम करने वाले अलग हैं, दोनों की अपनी महत्व है, किसी का महत्ता कम नहीं है। और ये सब तय करता है हमारा सेंट्रल पार्लियामेंट्री बोर्ड भी और स्टेट की यूनिट भी।
सर, आप प्रदेश प्रवक्ता भी हैं, तो आप ये बताइए, क्योंकि पीछे काफ़ी समय से चर्चाएं हो रही हैं कि बड़े जो नेता हैं उनकी टिकट कट सकती है, तो आपको इस बारे में क्या लगता है कि कुछ बड़े नेताओं की बीजेपी की टिकट कट सकती है?
देखिए अमित जी, बात यह है कि ये मीडिया में चल रहा है, रात से नहीं बहुत दिन से चर्चा चल रही है। लेकिन जैसे मैंने कहा, किसको टिकट देना किसको टिकट नहीं देना, ये हमारी स्टेट का परिचय, हमारे प्रदेश के अध्यक्ष हैं, मुख्यमंत्री जी हैं, हमारे संगठन मंत्री हैं, प्रभारी हैं, जो हमारी टीम है वो इसके बारे में निर्णय करती है, चर्चा करती है और अंतिम निर्णय हमारा सेंट्रल पार्लियामेंट्री बोर्ड करता है। किस कार्यकर्ता को चुनावी मैदान में उतारना है, किसको नहीं उतारना है, किसको संगठन की जिम्मेवारी देनी है, किसको चुनाव लड़ाना है। तो ये कि टिकट कटनी नहीं कटनी, किसकी कटेंगी, किसको देंगे, अंततोगत्वा ये सारा निर्णय central parliamentary board, state unit, state नेतृत्व के जो सिफारिश है उसके आधार पर करता है। आज इस बारे में कुछ भी कहना मैं समझता हूँ इसका कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि ये निर्णय तो जब चुनाव आते हैं तब ये निर्णय लिए जाते हैं। आज उसके बारे में कोरी यानी मिथ्ये बातें हैं, उसको टिकट मिल रही है, उसको कट रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सब अपना कल्प कपोल कल्पित ये सारी धारणाएं हैं। निर्णय भी इस बारे में किसी प्रकार का भी नहीं हुआ है।
सर, इसी सवाल से जुड़ा हुआ एक और सवाल, क्योंकि पीछे सुभाष बराला ने भी कहा था कि भाई कुछ नेताओं की टिकट कट सकती है, और उसके बाद में जो अपने मुख्यमंत्री हैं उन्होंने भी कहा था कि कोई भी अपनी टिकट को पक्का ना समझे, और उसके बाद एकदम से धनखड़ साहब का बयान आता है कि वो तारीफ़ कर देते हैं हुड्डा साहब की, तो इस पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, बिल्कुल ठीक बात है कि चाहे आज पार्टी में आए हैं चाहे नहीं हैं, कोई पार्टी में आ रहे हैं तो ये उनकी गारंटी नहीं है कि भाई उसको टिकट मिलेगी मिलेगी, या कोई पुराना सीनियर कार्यकर्ता है तो उसका मतलब भी नहीं है कि इसको चुनाव लड़ाएंगे लड़ाएंगे। नया पुराना का कोई भेद नहीं। जैसे मैंने कहा, जो आने वाले हैं कोई ये सोच का हमारी तो टिकट की गारंटी है, तो ये माननीय मुख्यमंत्री जी भी, प्रभारी जी भी, अध्यक्ष जी भी, संगठन का केंद्रीय नेतृत्व तो ये स्पष्ट कर चुके हैं कि जो आने वाले ये ना मानकर चले कि हमने तो टिकट मिलेगी मिलेगी और हम चुनाव लड़ेंगे लड़ेंगे, और ये भी गारंटी नहीं कि जो आ रहे हैं उनको चुनाव नहीं लड़ाएंगे। तो ये तो बातें मैंने जैसे पहले कहा नेतृत्व के ऊपर है। जहाँ तक ओम प्रकाश धनखड़ जी ने हुड्डा साहब के जो कमेंट्स किए, मुझे लगता है किसी ना किसी परिप्रेक्ष्य में, किसी ना किसी संदर्भ में उन्होंने ये बात कही होगी। अब वो कई बार मीडिया पूरा संदर्भ नहीं दिखा पाता है, कुछ उसका पोर्शन उठा के और फिर वो उसको हाईलाइट कर देते हैं। वास्तव में जब तक किस विषय में कही, क्यों कही, किस संदर्भ में कही, मुझे जब तक उसकी पूरी जानकारी नहीं मिलेगी मैं इस पर टिप्पणी नहीं कर सकता। हालांकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा का अपनी पार्टी है, उनका अपना संगठन है, ये अपने बारे में वो तय करें। और जिस प्रकार का उनका आज अंतर्कलह चल रहा है, जिस प्रकार के उनकी एक स्थिति है, तो हो सकता है कहीं ना कहीं उनके सामने कोई बात आई हो, तो इस बारे में वही ज़्यादा स्पष्ट कर सकते हैं।
सर, आपने अभी बताया कि जो दूसरी पार्टियों से आने वाले नेता हैं उनको टिकट ना मिले ना मिले वो अभी से पक्का नहीं है, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि जो पुराने कार्यकर्ता रहे हैं आपके काफ़ी समय से, वो इसी बीच कुछ असहज सा महसूस कर रहे हैं?
देखिए, स्वाभाविक होता है, जैसे मैंने कहा कि जब टिकटार्थी ज़्यादा होते हैं तो टिकट तो किसी एक को मिलती है, और जो लगभग हर एंगल से एक जैसे हैं, समान है, योग्य हैं, तो कभी-कभी उनको लगता है कि भाई टिकट मुझे मिलेगी, तो हो सकता है कुछ समय के लिए निराशा हो, कुछ समय के लिए उनको लगे कि ठीक नहीं हुआ, लेकिन अंतोगत्वा भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हमेशा केंद्रीय नेतृत्व के जो निर्णय उसको स्वीकार करता है। इसलिए हम कहते भी है कि मत अनेक निर्णय एक। हम अपनी बात जरूर रखेंगे, लेकिन बात रखने के बाद जो अंतिम निर्णय होगा वो हम सब के लिए सर्वमान्य है और हमारा कार्यकर्ता वो करता है। इसलिए मुझे कहीं नहीं लगता कि हमारा कार्यकर्ता निराश, हताश, निष्क्रिय या कहीं ना कहीं नाराज़गी होगी टिकट नहीं मिलने से। हाँ, कुछ समय के लिए हो सकता है उनको लगे कि टिकट मुझे मिलनी चाहिए थी, मैं ही योग्य था, मैं ही इसके काबिल था, तो लेकिन जब चीज़ें सामने आती हैं तो अपने आप सब संतुष्ट हो जाते हैं और सब एकजुट होकर कमल के लिए, हमारे पार्टी के लिए वो सारे एकजुट होकर चुनाव लड़ते हैं, इसीलिए विजयश्री हमें मिलती है।
सर, state news haryana से बात करने के लिए आपका धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका अमित जी।
तो वीर कुमार जी ने हमसे बात की और उन्होंने हमारी हर सवाल का बड़ी ही बेबाकी से जवाब दिया। मैं अपने कैमरामैन रोहित के साथ अमित अमन, state news haryana.
हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।